Hello everyone, welcome back to the Rana Academy. देखिए, आप ऑलरेडी जानते हैं कि हमने लास्ट वीडियो के अंदर जो स्पेक्ट्रम का सी पार्ट था उसकी थ्योरी हमने डिस्कस करी थी एंड आई होप शायद आपने वो थ्योरी को देखा होगा और पसंद भी आई होगी और आपको समझ में आ भी गया होगा कि एक्चुअलिटी के अंदर स्कैटरिंग ऑफ लाइट होती क्या है और जो डिफरेंट फिनोमिनन्स होते हैं वो क्यों टेक प्लेस करते हैं आपके। देखिए, आज के लेक्चर के अंदर क्योंकि हमने थ्योरी पढ़ ली थी तो क्यों ना हम उसकी एक्सरसाइज के क्वेश्चंस कर लेते हैं। तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन है कि what is meant by scattering of light. तो मैंने आपको ऑलरेडी उसके बारे में बताया था कि जो हमारे पार्टिकल्स होते हैं एटमॉस्फेयर के अंदर वो लाइट को एब्जॉर्ब करके उसके बाद उसको री एमिट करते हैं in all of the direction, और उसी फिनोमेनन का नाम है स्कैटरिंग ऑफ लाइट। बाकी अगर इसके प्रॉपर डेफिनेशन की बात करें तो ये रहा इसका प्रॉपर डेफिनेशन। तो कहता है कि it is a process of the absorption and then re-emission of light energy by the dust particles and air molecule present in the atmosphere. ठीक है, फिर हमारे पास आता है कि how does the intensity of scattered light depends on the wavelength of incident light and state the condition when this dependence hold. तो अगर आपको याद हो तो मैंने उस वीडियो में बहुत क्लियरली बताया था कि अगर तो मेरे पार्टिकल का साइज जो लाइट इंसिडेंट कर रही है उसकी वेवलेंथ से कम है तब वो लाइट को एब्जॉर्ब करेगा और लाइट के अंदर जितने भी कलर्स हैं उनकी, क्योंकि सबकी वेवलेंथ अलग अलग है, तो उनको डिफरेंट इंटेंसिटी से स्कैटर भी करेगा। तो सबसे पहले बात, जो लाइट आपकी स्कैटर होती है उसकी इंटेंसिटी हमारी होती है लैम्डा की पावर फोर पे, इन्वर्सली प्रोपोर्शन होती है साथ में आपके। तो मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ, जैसे इंटेंसिटी जो है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शन टू लैम्डा की पावर फोर होती है। इसका मतलब ये हुआ कि जिसकी वेवलेंथ सबसे कम होगी उसकी इंटेंसिटी सबसे ज़्यादा होगी और वो सबसे ज़्यादा स्कैटर भी करेगा आपका। इसी को ध्यान में रखते हुए ये पूरा का पूरा आपका मैंने यहाँ पर आंसर लिखा है। आप जस्ट इसको एक बार रीड करिए, आपको अच्छी तरह समझ में आ जाएगा कि एक्चुअलिटी में हमें आंसर कैसा लिखना था। क्लियर हुआ? इसके अलावा मैंने एग्जाम्पल भी दिए हैं, जैसे कि हमारे वायलेट कलर जो है सबसे कम वेवलेंथ इसी की होती है और इसकी वेवलेंथ 4000 एंगस्ट्रॉम है और रेड की 8000 एंगस्ट्रॉम है, तो लगभग उसका दुगना होता है। तो इसलिए वायलेट जो है वो 16 टाइम्स ज़्यादा आपकी स्कैटर भी करती है, उसकी इंटेंसिटी उससे 16 टाइम्स ज़्यादा होती है। तो ये मैं डिटेल ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ। आज का काम सिर्फ आपके क्वेश्चन के आंसर देना है, तो बस मैं आप आपको वही दे रहा हूँ।
नेक्स्ट आता है कि when sunlight enters the earth atmosphere, state which colour of light is scattered the most and the least. सबसे ज्यादा स्कैटरिंग कौन करेगा और सबसे कम कौन करेगा वो इस बात पे डिपेंड करता है किसकी वेवलेंथ ज्यादा है किसकी वेवलेंथ कम है। जो सबसे कम वेवलेंथ वाला होता है वो सबसे ज्यादा स्कैटर करता है, उसकी इंटेंसिटी भी सबसे ज्यादा होती है। इसलिए वायलेट वाला जो है सबसे ज्यादा स्कैटर करेगा और जो रेड वाला है उसका लीस्ट होगा। बाकी मैंने डिटेल यहाँ पे लिख दी हुई है, आपको समझ में आ जाएगा। अच्छा, नेक्स्ट आता है बेटा हमारे पास a beam of blue, green and yellow light passes through the earth atmosphere, so name the colour which is scattered least the most. इसके लिए बस आपको एक ही बात याद रखनी है कि आपका जो सीक्वेंस है that is वो विबग्योर स्पेक्ट्रम का सीक्वेंस ये होता है, और अगर आप इधर से इधर इसको देखेंगे तो वेवलेंथ आपकी बढ़ती है, मतलब रेड की वेवलेंथ सबसे ज़्यादा है और वायलेट की सबसे कम होती है। आपको दिया गया है ब्लू, ग्रीन एंड येलो, और इससे पता लगता है कि ब्लू वाले की वेवलेंथ सबसे कम है, इसलिए सबसे ज़्यादा स्कैटर ये करेगा, और येलो वाले की वेवलेंथ सबसे ज़्यादा है तो इसकी स्कैटरिंग सबसे लीस्ट होगी। और प्रॉपर आंसर है जो आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है ना। आगे चलते हैं, फिर हमारे पास आता है कि which colour of white light is scattered the least and give reason. तो रेड वाला इसका आंसर है, क्यों है मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, बाकी एक बार इसका प्रॉपर आंसर भी आप देख सकते हो, यहाँ पे दिया हुआ है। नेक्स्ट आता है कि the danger signal is red, why? क्योंकि जो रेड कलर होता है उसकी वेवलेंथ सबसे ज्यादा होती है और वेवलेंथ सबसे ज्यादा होने की वजह से वो सबसे कम स्कैटर करता है, इसलिए लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेवल कर सकता है एंड इसलिए हम रेड कलर का इस्तेमाल करते हैं एज ए डेंजर सिग्नल। बाकी प्रॉपर यहाँ पे आपको आंसर दिया हुआ है, आप चाहे तो इसको एक बार ध्यान से देख लीजिए, आपको प्रॉपरली समझ में आ जाएगा। अब बात करते हैं कि how would the sky appears when seen from the space और the moon and give reason for your answer. मैंने एग्जांपल आपको दिया था कि अगर मैं स्पेस को ध्यान से देखता हूँ तो वो मुझे ब्लैक नजर आता है, और उसका रीजन ये है क्योंकि स्पेस में कोई एटमॉस्फेयर नहीं है और एटमॉस्फेयर के पार्टिकल्स नहीं है जो लाइट को एब्जॉर्ब करके री एमिट कर सके, और जब कोई लाइट एमिट होकर हमारी आंखों में ही नहीं आएगी तो हमें वो डार्क या ब्लैक नजर आएगा। और बाकी प्रॉपर आंसर आप यहाँ पे देख सकते हो एंड आई होप आपको वो क्लियर हो जाएगा। फिर आता है कि what characteristic property of light is responsible for the blue colour of sky. मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। देखिए अगर मैं लाइट की बात करूँ तो उसमें सेवन कलर्स हैं, सेवन कलर के हर कलर का डिफरेंट वेवलेंथ है, जिसके सबसे कम वेवलेंथ होगी वो सबसे ज़्यादा स्कैटर करेगा और उसकी इंटेंसिटी भी सबसे ज़्यादा होगी, क्योंकि इसकी इंटेंसिटी बाकी कलर से बहुत ज़्यादा है ब्लू कलर की। आ, तो हमें जो स्काई है जब लाइट अंदर एंटर करती है तो लाइट अंदर एंटर क्या होता है मैं पिक्चर में दिखाता हूँ आपको ना। तो सबसे पहले तो इसको स्कैटरिंग का नाम दिया जाता है एंड हाँ सॉरी, इन्होंने सिर्फ स्कैटरिंग प्रॉपर्टी पूछी तो स्कैटरिंग ही आपने लिखना है इसमें, that's it. The colour of sky, हाँ ये वाला है जिसमें मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा क्योंकि एक्सप्लेन लिखा हुआ है। तो पहले तो आप इस, इस पूरे एक्सप्लेनेशन को आप चाहें तो पढ़ सकते हैं। मैंने आपको ऑलरेडी बताया है कि हमारे सातों कलर में से जो हमारे सबसे लीस्ट जिनकी वेवलेंथ होती है वो सबसे ज़्यादा आपके स्कैटर करते हैं। तो विबग्योर में वॉयलेट, इंडिगो एंड ब्लू, ये इनकी वेवलेंथ सबसे कम है तो सबसे ज़्यादा स्कैटर करेगा। बट प्रॉब्लम ये है कि अगर सन से कोई लाइट एंटर करती है तो जो ब्लू कलर है वो ज़्यादा उसकी रेंज होती है as compare to violet and indigo. तो ब्लू कलर क्योंकि उसकी रेंज ज़्यादा होती है वेवलेंथ की, तो वो जब स्कैटर करता है तो डोमिनेट कर जाता है वॉयलेट और इंडिगो को। और दूसरी बात यह कि हमारी आई जो है वो ज़्यादा सेंसिटिव है ब्लू कलर के लिए, इसलिए हमें जो स्काई है वो हमें ब्लू नज़र आता है। Why does the sun appears red at sunrise and sunset, मैंने आपको ऑलरेडी बताया था। देखिए uh, जैसे सन है, अगर वो हमारे अर्थ से दूर है तो सनराइज एंड सनसेट के दौरान सन हमारे अर्थ से काफ़ी दूर होता है, और जब लाइट अंदर एंटर करती है एटमॉस्फेयर में एंटर होते ही पहले ही आपका विब का मतलब वॉयलेट इंडिगो ब्लू जो है वो आपका स्कैटर हो जाता है, और बाकी बची हुई लाइट जो है वो हमारे ऑब्जर्वर की आंखों में आती है, जिस वजह से बाकी बची हुई लाइट में कौन बच गया आपके पास, रेड, ग्रीन, ऑरेंज, ये सब कलर रह जाते हैं। इसलिए हमें थोड़ा सा सनराइज एंड सनसेट के टाइम पे जो सन की लाइट है वो हमें रेडिश नजर आती है, क्योंकि बाकी लाइट ऑलरेडी स्कैटर हो चुकी होती है, बाकी कलर की लाइट स्कैटर हो चुकी होती है। बाकी इसकी एक्सप्लेनेशन मैंने यहाँ पे ऑलरेडी दे दिया हुआ है, जस्ट आप उसको एक बार रीड करें, आपको आपका प्रॉपर आंसर मिल जाएगा। फिर आता है the sky at noon appears white. मैं उसका भी रीजन आपको दिया था कि नून एक ऐसा वक्त होता है जब सन अर्थ के बहुत नज़दीक होता है, तो लाइट जब वो एटमॉस्फेयर में एंटर करती है तो डायरेक्टली पर्सन के पास पहुंच जाती है, बिल्कुल भी मतलब बहुत कम स्कैटर होते हुए। इस वजह से हमें वाइट ही नजर आता है, क्योंकि स्कैटर ही नहीं इतना हो पाता, क्योंकि कम डिस्टेंस ट्रेवल करता है वो from the sun to earth. ठीक है, तो इस वजह से ऐसा होता है। बाकी वही बात डिटेल में यहाँ पे लिख चुका हूँ, आप एक बार बस पढ़िए, आएगा समझ में। फिर आता है the clouds are seen white. जब क्लाउड के अंदर क्या होते हैं, पानी के ड्रॉपलेट्स होते हैं, आइस के क्रिस्टल्स होते हैं, और इनका साइज काफी बड़ा होता है। ज्यादा बड़े साइज होने की वजह से जब लाइट इसमें एंटर करती है तो वो जिस इंटेंसिटी से लाइट अंडर एंटर करती है मेरे पानी के ड्रॉपलेट के अंदर, उसी इंटेंसिटी से या उसी सेम हाँ उसी इंटेंसिटी से सभी वेवलेंथ्स को वो बाहर एमिट कर देती है। तो इसलिए हमें व्हाइट एंटर करती है तो व्हाइट ही एग्जिट करती है, तो कोई डोमिनेट नहीं कर पाता, तो इसलिए वजह से हमें वो व्हाइट ही नजर आता है आपका। बाकी प्रॉपर आंसर यहाँ पे आपका लिखा हुआ है। उसके बाद फिर हमारे पास आता है कि give reason why the smoke from a fire looks white. अब प्रॉब्लम सिर्फ इतनी है या कि जो स्मोक के पार्टिकल्स होते हैं उसका साइज जो है वो काफ़ी बड़ा होता है, और काफ़ी बड़ा साइज होने के चलते आप भी जानते हो कि क्या होगा कि अगर साइज ऑफ द पार्टिकल बहुत ज़्यादा हो तो वाइट लाइट एंटर करेगी, तो एमिट करते वक्त हर एक कलर की जो, अ, लाइट है वो सेम इंटेंसिटी से बाहर निकलती है, जितनी अंदर एंटर थी उतनी एग्जिट करते वक्त होती है। तो कहना मतलब है कि कोई भी किसी को डोमिनेट नहीं करता तो वो वाइट ही नजर आएगा आपको, एंड यही इसका रीज़न है। बाकी इसका आंसर यहाँ पे दिया हुआ है। सो, um, दैट्स इट। Uh, इसके साथ आपके जो 13 क्वेश्चन आपको इस, इस एक्सरसाइज में दिए थे वो हमने डिस्कस कर लिए हैं, एंड आई होप आपको करेक्ट आंसर कैसे लिखना है वो समझ में आ गया होगा। ठीक है।